Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और आज मैं फ्रेंच बीन्स के न्यूट्रिशन के बारे में बताऊंगी थोड़ा सा, क्योंकि जब हम सब्ज़ी बनाते हैं और उसके न्यूट्रिशन हमें पता होते हैं तो वो सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है और उसे बनाने और खाने का कुछ अलग ही मज़ा होता है। तो फ्रेंच बीन एक बहुत ही अच्छी सब्ज़ी है जो कि उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, हिमाचल में पाया जाता है और इस सब्ज़ी को खाने से आपका जो सेल्स, जो डैमेज सेल हमारे होते हैं वो ठीक होते हैं और इसके बाद इसमें बहुत सारा ये फुल ऑफ antioxidant से भरा होता है, ये इन्फेक्शन से फाइट करता है और रेडिकल से हमारी बॉडी को फ्री करता है। तो इसे बनाना शुरू करते हैं। अब मैंने इसके फ़ायदे बता दिए हैं। तो बीन्स को सबसे पहले हमें अच्छे से इस तरीके से टुकड़ों में तोड़ लेना है या काट लेना है, जैसा आपको पसंद हो। उसके बाद हम इसे हल्का सा पानी, जैसे एक या दो मिनट पानी में हमने बॉईल करके निकाल लेना है। और अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे हम बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून ऑयल लिया है, सरसों का तेल। तेल को हल्का सा गर्म होने देंगे। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाता है तो हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच जीरा दाना। जीरा दाना के बाद यहाँ पर मैं इसमें डालूंगी अदरक के छोटे छोटे टुकड़े काट लिए हैं वो। इसे हम ग्रेवी तरीके से बना रहे हैं। और यहाँ पर मैंने गार्लिक डाल दिया है, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की हैं और इसे हम हल्के से चला लेंगे। यहाँ पर कड़ी लीव्स हैं, कड़ी पत्ते हैं जिसके चार से पाँच मैंने डाल दिए हैं। फ्रेश हो तो वो डाल लो, या मेरे पास ये सूखे पत्ते थे तो वो डाल दिया है। इससे भी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और इसके बाद हम इसे हल्का सा तेल में पकने देंगे। और अब मैं इसमें डालने जा रही हूँ अजवाइन, क्योंकि अजवाइन डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। जिन लोगों को गैस बनती है, खाना खाने के बाद कच्ची ढेकारें आती हैं, जिनका खाना नहीं पचता है, उन्हें अजवाइन का इस्तेमाल अपने हर तरह के खाने में करना चाहिए। और दोपहर के खाने में अगर आप अजवाइन इस्तेमाल करती हैं तो आपको गैस नहीं बनती है। और एक कटा हुआ प्याज है जिसे मैंने डाल दिया है और इसे डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हमें हल्का सा पकाना है। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से काजू। काजू ऑप्शनल है, आप चाहें अगर आपके पास हो तो डालिए, वरना आप इसे मत डालिए।
और इसे डालने के बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पर छोटा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है, छोटा चम्मच इसमें रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर एक छोटा चम्मच, और ये है मेरे पास किचन किंग का मसाला जो डाल दिया है एक छोटा चम्मच। क्योंकि ये सब्ज़ी हम बना रहे हैं, इसमें बहुत सारे अच्छे न्यूट्रिशंस होते हैं। ये हमारे antioxidant से भरपूर होता है और बॉडी को बहुत ही जो विटामिन्स और कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, विटामिन, कैल्शियम जो हमें इस बीन्स में बहुत ज़्यादा मिलती हैं। और यहाँ पर मैंने टमाटर डाल दिया है काट कर, दो टमाटर को चॉप्ड करके डाल दिया है, रफली काट के डाला है। और इसे डालकर हम इसे हल्का सा, हमें इसे पूरा नहीं पकाना है, हम इसे आधा कच्चा ही रखेंगे। और ये कुछ धनिया के पत्ते हैं जिसे हल्का सा डाल दिया है। और हम इसे कुछ देर के लिए इसी तरीके से इसे हिलाते हुए पकाएंगे। और अब हम इसे ठंडा होने देंगे। इसे ठंडा होने के बाद, अब ये ठंडा हो चुका है तो अब मैं इसे एक मिक्सी के जार में डालकर इसकी हमें ग्रेवी तैयार करनी है। और बीन्स में बहुत सारा antioxidant होता है जो हमारे बॉडी को बहुत ही हेल्दी बनाता है। तो ट्राई करें कि बीन्स की सब्ज़ी ज़रूर खाएं। हमारी प्यूरी रेडी हो चुकी है और बहुत ही स्मूथ प्यूरी मैंने बना ली है। इसके बाद उसी पैन में हम डालेंगे दो चम्मच राई का तेल। राई के तेल में खाना बनाना बहुत ही अच्छा होता है हेल्थ के लिए भी, और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा आता है। तो दो छोटे चम्मच मैंने राई का तेल डाल दिया है। और अब हम इसमें ज़्यादा कुछ नहीं ऐड करेंगे, बस हमने जो प्यूरी बना रखी है उसी को हमें इसमें डाल देना है। तो प्यूरी को मैंने डाल दिया है और अब हम इसे थोड़ा सा पकाएंगे कि इसमें जो कुछ भी मसाला डाला था तो वो अच्छे से पक जाए। और जब हमें ये इस तरीके से इसमें उबाल आ जाए और थोड़ा थोड़ा सा तेल ऐसे दिख रहा है साइड में आपको, जब इस तरीके से तेल आने लग जाए तब हम इसमें एक बार इसे वापस से इस तरीके से चला लेंगे। और चलाते हुए हमें इसे तब तक पकाना है कि जब तक थोड़ा सा तेल मसाला ऊपर नहीं आ जाता है, जो कुछ भी हमने इसमें डाला है ये अरोमेटिक नहीं हो जाता है।
तो मैं इसे खूब अच्छे से पका रही हूँ। इसी तरीके से ये प्रोसेस करने में हमें दो से चार मिनट लग जाते हैं। तो अब क्या करना है, अब आता है फ्रेंच बीन्स, जिसे हमें इसमें डाल देना है और डाल के इसे अच्छे से मिक्स करना है। और एक से दो मिनट आप इसे अच्छे से उन मसालों के साथ दोबारा से हिलाते हुए भूनिए। और अब मैं इसमें थोड़े से आलू ऐड कर रही हूँ। तो दो आलू थे जिसे मैंने काट लिया है और काट के इसमें डाल दिया है। तो इस सब्जी को आप पराठा, नान, रोटी, चपाती के साथ खाएंगे, राइस के साथ खाएंगे तो मतलब बहुत ही टेस्टी लगती है और इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं खाने के। तो ट्राई करें कि अगर बीन्स मिल रही है तो बीन्स की सब्ज़ी ज़रूर बना के खाएं। और अब हम क्या करेंगे, जिस जार में हमने मसाला पीसा था उसी में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे वापस से हम पानी डाल देंगे उसमें। इसमें हमें ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस हम थोड़ा सा पानी इसमें ऐड करेंगे ताकि आलू अच्छे से पक जाए। तो ये सब्ज़ी हल्की सी जूसी टाइप से रहेगी तो आप इसे राइस के साथ भी खा सकते हैं। और अब हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद हम इसे दोबारा मिक्स करेंगे। और अब हम इसे कवर करके कुक करेंगे। तो हम इसे ढककर पकाएंगे पाँच से छः मिनट के लिए। आप इसे बिल्कुल आराम से स्लो मीडियम फ्लेम पर छोड़ दीजिए। तो पाँच से छः मिनट हो गए हैं तो मैं इसे चला के देख रही हूँ। तो हमें बस ये देखना है कि इसके जो आलू हैं वो अच्छे से पके होने चाहिए और बीन्स भी हमारी अच्छे से पक जानी चाहिए। तो आलू अभी थोड़े से कच्चे लग रहे हैं मुझे। तो हम इसे अच्छे से मिलाकर मिक्स करके इसे इसमें मैं यहाँ पर डालूँगी थोड़ा सा जो है ये सिनेमन पाउडर्स है, ये डाल दिया है। सिनेमन पाउडर्स और ब्लैक पेपर का पाउडर मैंने दोनों ही डाल दिया है। तो इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो इसे हम अच्छे से डाल देंगे।
तो अब हम इसी तरीके से इसे हिलाते हुए पका लेंगे और आलू भी हमारी अब दबाने से पक चुकी है। तो अब हम इसे और बहुत ज़्यादा नहीं पकाएँगे। सब्जियों को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं चाहिए, नहीं तो उनके न्यूट्रिशन सारे ख़त्म हो जाते हैं। और अब यहाँ पर डालेंगे धनिया के पत्ते। धनिया के पत्ते डालकर हम इसे दोबारा मिक्स कर लेंगे। तो ये सब्ज़ी हमारी बन के तैयार है। ये antioxidant से भरपूर सब्ज़ी है और इसको खाने से आपको बहुत सारे फ़ायदे होंगे। तो इस सब्ज़ी को एक बार ज़रूर बना के खाइएगा। और अगर ये मेरी छोटी सी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you very much for watching this video.